Hi guys, welcome back to my channel Techno Traders. तो आज मैं आपके लिए लाया हूँ दो ऐसे सेटअप्स जो शॉर्ट टर्म में और लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। उसमें से पहला जो स्टॉक है वो स्टॉक ने अराउंड नाइन इयर्स के बाद ब्रेकआउट दिया है एंड उसको रीटेस्ट भी कर लिया है। सो जब स्टॉक रीटेस्ट कर लेता है अपने प्रीवियस लेवल को तो उसके चांसेस बहुत कम हो जाते हैं वापस से उस लेवल पे आने के, एंड चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं वहाँ से वो स्टॉक ऊपर जाएगा। दूसरा जो स्टॉक है वो अभी ब्रेकआउट देने वाला है एंड काफ़ी टाइम से कंसोलिडेट कर रहा है एक रेंज में। ब्रेकआउट देते ही मुझे ऐसा लग रहा है कि वो स्टॉक बहुत अच्छा परफॉर्म करेगा एंड उस टाइम पे ब्रेकआउट देने के बाद बहुत मुश्किल हो जाएगा उस स्टॉक को कैच करना। तो गाइस इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, इसमें मैं बताऊंगा वो दोनों स्टॉक्स को शॉर्ट टर्म के हिसाब से कैसे एनालाइज करना है एंड लॉन्ग टर्म के हिसाब से किस तरह से एनालाइज करना है। दोनों short term and long term के हिसाब से target and stop loss decide होते हैं, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। एंड गाइज इस चैनल पे मैं Technical Analysis, swing trading से रिलेटेड वीडियोस हर वीक बनाता हूं। अगर आपको Technical Analysis सीखना है तो please subscribe to this channel. And मेरा एक Telegram Channel भी है जिस पे मैं रियल मार्केट के अकॉर्डिंग अपने फीडबैक शेयर करता रहता हूं। जो चीज़ें मैंने वीडियो में नहीं बताई है या फिर रियल मार्केट में कोई सिनेरियो बन रहा है तो वो मैं यहाँ पे अपडेट कर दिया करता हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हैं पिछले वीडियोस में मैंने जो कुछ अपने एनालिसिस शेयर किए थे उसके बारे में मैं अपडेट दे रहा हूँ। हमने इलेक्ट्रो स्टील का एनालिसिस किया था, वो हमको अराउंड ट्वेंटी परसेंट का रिटर्न दे रहा था, तो हमने अराउंड थर्टी परसेंट क्वांटिटी यहाँ पे बुक कर ली है। सनटेक का भी हमने एनालिसिस किया था अपने वीडियो में, वो अराउंड अपने को ट्वेंटी परसेंट का रिटर्न दे रहा था, तो हमने इसमें भी अराउंड थर्टी परसेंट क्वांटिटी बुक कर लिया है एंड बाकी क्वांटिटी हम होल्ड करते हैं आगे के टारगेट के लिए। उसके बाद डीसीडब्ल्यू का जैसे अपडेट दिया था मैंने, अब वो अराउंड ट्वेंटी फाइव परसेंट अप है हमारे लेवल जो हमने एनालिसिस, एनालिसिस किया था उसके हिसाब से। खादिम का जैसे आप देखोगे, खादिम का मैंने अपना एनालिसिस शेयर किया था, हमने यहाँ कहीं अराउंड टू एट्टी के आसपास अपनी बाइंग पोजीशन बनाई थी एंड वो अभी थ्री थर्टी सेवन के आसपास ट्रेड कर रहा है एंड उसने एक और फ्रेश ब्रेकआउट दिया है। तो जो रियल टाइम अपडेट्स रहते हैं वो मैं अपने इस Telegram Channel पे डालते रहता हूँ। कुछ जो मैं अपने वीडियोस पे नहीं बताता मैं वो यहाँ पे मेंशन कर दिया करता हूँ। एंड मेरे जो वीडियोस है, जो भी मैं अपने वीडियोस बनाता हूँ, इंस्पिरेशनल वीडियोस रहते हैं या फिर मेरे जो स्विंग ट्रेडिंग से रिलेटेड वीडियोस रहते हैं वो भी मैं यहाँ पे अपडेट करता हूँ। तो अगर आप इस चैनल को ज्वाइन करना चाहते हैं तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया है। तो चलिए देखते हैं अपने दो स्टॉक्स जो धमाल मचाने वाले हैं। तो पहला स्टॉक है Avenue Supermart, that is Dmart. तो ये वो स्टॉक है जो अभी ब्रेकआउट देने वाला है जस्ट। तो इसको हमने वीकली टाइम फ्रेम पे सेट किया हुआ है अभी, और अगर आप देखेंगे ये अराउंड टू थाउजेंड सेवनटीन में कभी लिस्ट हुआ है एंड अराउंड फाइव हंड्रेड के आसपास इसकी लिस्टिंग हुई थी। उसके बाद से ये स्टॉक सिर्फ ऊपर की डायरेक्शन में ही मूव कर रहा है। इसको और क्लोजली ऑब्जर्व करते हैं तो अराउंड टू थाउजेंड ट्वेंटी के आसपास ये स्टॉक कुछ देर के लिए कंसोलिडेट हुआ था, अराउंड एक साल के लिए कंसोलिडेशन में था एंड उसके बाद ब्रेकआउट के बाद उसने जो मूव दिखाया है वो अराउंड ट्वेंटी फाइव हंड्रेड से लेके ऊपर डायरेक्ट सिक्स थाउजेंड तक का मूव दिखाया।
अब इसको और थोड़ा क्लोजली देखते हैं, अब क्या सिनेरियोज बना रहा है। अब अगर हम देखें तो ये स्टॉक अराउंड 2021 से लेके अभी तक 23 तक कंसोलिडेट कर रहा है एंड यहाँ पे एक pattern बनता हुआ दिख रहा है। अगर हम trendline बनाएं, ये वाला जो पॉइंट है इसका नीचे का, इसको कनेक्ट करते हैं हम ऊपर के पॉइंट्स के साथ। इस तरह की एक trendline बन रही है, ऊपर से भी एक trendline बनती हुई नजर आ रही है। अगर हम ये वाले पॉइंट्स को वीक को कनेक्ट करें तो हमें वीकली टाइम फ्रेम पे एक ट्रायंगल pattern नजर आ रहा है, राइट। ये यहाँ से इसने अपना रनअप स्टार्ट किया था। ये स्टॉक यहाँ पे एक बार उसने सपोर्ट मतलब सपोर्ट लेके ऊपर की तरफ अराउंड 6000 के आसपास गया था। फिर उसके बाद इसने यहाँ पे एक डोजी बनाई, डोजी के बाद एक रेड कैंडल बनाया बहुत बड़ा, एंड उसके बाद ये स्टॉक नीचे आया एंड इस एरिया के आसपास, इसी trendline के आसपास आके इसने फिर से सपोर्ट लिया। उसके बाद ये फिर ऊपर गया, यहाँ पे फिर एक रेड कैंडल बना के नीचे आता हुआ दिख रहा है एंड फिर यहाँ पे फिर उसने दो बार और सपोर्ट लिया इस trendline का एंड फिर ऊपर गया। अब यहाँ से वो धीरे धीरे ऊपर की तरफ मूव कर रहा है, यहाँ पे भी सपोर्ट लिया, यहाँ पे भी। तो हमको नजर आ रहा है कि ये जो trendline है ये एक तरह से सपोर्ट एक्ट कर रही है इस स्टॉक के लिए एंड ऊपर में ये जो trendline है ये एक तरह से रेजिस्टेंस का काम कर रही है, जहाँ जब भी प्राइस इस trendline को टच कर रहा है नीचे की तरफ आ रहा है, या जैसे कि यहाँ पे हुआ, यहाँ पे हुआ, यहाँ पे हुआ, बट ट्रायंगल बहुत ज़्यादा श्रिंक हो चुका है, बहुत ज़्यादा चांसेस है कि यहाँ से ये ब्रेकआउट दे सकता है। इसका पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है। अगर हम इस pattern को देखें, इस pattern के हिसाब से टारगेट क्या होता है, तो अगर मैं यहाँ इस pattern की विड्थ निकालूँ यहाँ से लेके यहाँ तक, एक्चुअल जो इसका टारगेट है वो होना चाहिए इतना, यहाँ से जब वो ब्रेकआउट देगा तो इसका एक्चुअल जो टारगेट रहेगा वो अराउंड 6200 के आसपास रहेगा। और ये टारगेट मैं बता रहा हूँ Longterm के हिसाब से, इसमें थोड़ा टाइम भी लग सकता है, इसीलिए हम अपने छोटे-छोटे टारगेट रखेंगे पहले के। ये जो टारगेट है यहाँ पे अपना पार्शियल प्रॉफिट बुक करेंगे, फिर उसके बाद यहाँ पे अपना पार्शियल प्रॉफिट बुक करेंगे एंड फाइनली इस टारगेट पे अपना फुल प्रॉफिट बुक। अब इसमें स्टॉप लॉस क्या हो सकता है, अब हम देख सकते हैं कि ये जो trendline आ रही है यहाँ पे बार बार सपोर्ट ले रहा है, तो इसमें जब भी हम देखेंगे कि trendline के नीचे क्लोज कर रहा है, वीकली कैंडल इसका क्लोज कर देता है, तभी हम इस स्टॉक से एग्जिट कर सकते हैं। एंड उसके बाद और जो थोड़ा और रिस्क ले सकते हैं वो ये देख सकते हैं कि ये 200 EMA है, तो ये 200 EMA को अगर वो क्रॉस करेगा तो हम अपना ठीक है लॉस लेके बाहर जा सकते हैं। अदरवाइज जब तक ये स्टॉक इस रेंज में है यहाँ पे हम या तो एवरेजिंग कर सकते हैं या फिर अपना और कैपिटल ऐड कर सकते हैं, because ये स्टॉक काफ़ी टाइम से कंसोलिडेट कर रहा है, इसके प्रॉफिट में कोई बुराई नहीं है, इसका प्रॉफिट भी बढ़ते जा रहा है, इसका रेवेन्यू भी बढ़ते जा रहा है, स्टॉक में कुछ खराबी नहीं है। एंड एक बार ये स्टॉक ने ब्रेकआउट दे दिया तो मुझे बिलीव, मैं बिलीव करता हूँ कि ये रुकने वाला नहीं है, ये बहुत ज़्यादा ऊपर जाएगा। अब इसको शॉर्ट टर्म के हिसाब से देख लेते हैं। मैं इसको डेली टाइम फ्रेम पे स्विच कर देता हूँ। तो ये अपनी वीकली जो trendline थी वो आ रही है, ये नीचे से एक वीकली trendline आ रही है। अब आप देखेंगे यहाँ पे वॉल्यूम्स भी बहुत अच्छे हैं। ये जो जब ब्रेकआउट दिया तब वॉल्यूम्स बहुत अच्छा था, यहाँ पे वॉल्यूम्स बहुत अच्छा है। तो अगर हम एक रफ आइडिया लगाए तो इस लेवल से अराउंड 3700 के आसपास से ये बार बार ऊपर जाने का ट्राई कर रहा है विथ हाई वॉल्यूम्स। जैसे यहाँ पे हुआ था, एक बिल्कुल ग्रीन कैंडल बनी, यहाँ पे हुआ है, यहाँ पे एक डायरेक्ट गैप अप होके अच्छी सी ग्रीन कैंडल बनाई है। तो हम अपना जो शॉर्ट टर्म के हिसाब से है वो स्टॉप लॉस या तो ये रख सकते हैं या तो 200 EMA, या फिर एक और छोटी सी trendline बन रही है कुछ इस तरह से, शॉर्ट टर्म के हिसाब से बता रहा हूँ मैं। तो ये भी एक trendline बन रही है, इसको भी हम एक अपना स्टॉप लॉस रख सकते हैं। अब प्रॉफिट, अपना प्रॉफिट बुकिंग कहाँ रहेगा, तो यहाँ से ब्रेकआउट देने के बाद ये स्विंग के हिसाब से है। सो swing trading में हम मोस्टली जल्दी प्रॉफिट बुक करते हैं। टेन टेन परसेंट पे हमें अपना थर्टी परसेंट प्रॉफिट या क्वांटिटी बुक कर लेनी चाहिए जब भी हमें टेन परसेंट मिलता है। तो जब भी यहाँ से टेन परसेंट मिले तब वो बुक कर लेना चाहिए। उसके बाद के टारगेट्स तो ऑलरेडी यहाँ पे दिए हुए हैं फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड एंड उसके बाद फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास। तो शॉर्ट टर्म में हम इस तरह से प्ले कर सकते हैं इसमें। सो आप भी इसमें अपना एनालिसिस कीजिए और मुझे कमेंट में बताइए आपका क्या एनालिसिस है, आपको क्या लगता है स्टॉक कैसा परफॉर्म करेगा। तो चलिए चलते हैं अपने दूसरे स्टॉक की तरफ जिसने ब्रेकआउट भी दे दिया है एंड रीटेस्ट भी कर लिया है। बहुत इंपॉर्टेंट बात होता है रीटेस्ट कर लेना। सो गाइज नेक्स्ट स्टॉक है Tata Motors. Tata Motors को मैंने वीकली टाइम फ्रेम पे लगाया है। अगर आप देखें तो Tata Motors का लास्ट जो स्विंग हाई था वो अराउंड जैन फिफ्टीन, 2015 के आसपास बना है। उसके बाद से लेकर उसने अभी तक कभी भी इसका ब्रेकआउट नहीं दिया एंड यहाँ आके अराउंड 2023 में जुलाई में इसने ब्रेकआउट दिया है एंड ब्रेकआउट देने के बाद से यहाँ पे थोड़ी टाइम के लिए कंसोलिडेट कर रहा है। सो, ये स्टॉक ने अराउंड नाइन ईयर्स के बाद अपना ब्रेकआउट दिया हुआ है। ओके, तो इसको डीप में एनालाइज करते हैं स्टॉक को क्या हो रहा है देखते हैं। तो अगर हम देखें तो एक pattern बनता हुआ नजर आ रहा है मुझे यहाँ पे, ये शोल्डर, ये हेड एंड ये एक और शोल्डर। तो यहाँ पे हेड एंड शोल्डर pattern बनता हुआ नजर आ रहा है मुझे एंड काफी इजीली विजिबल है वीकली टाइम फ्रेम पे। ये एक शोल्डर हो गया, ये एक हेड हो गया एंड शोल्डर हो गया एंड ब्रेकआउट भी हो चुका है, राइट। Tata Motors के बारे में आपको पता तो है कि काफी स्ट्रॉन्ग कंपनी है, टाटा की कंपनी है, ट्रस्टेबल कंपनी है। एंड अगर हम देखें यहाँ पे इस स्टॉक में वॉल्यूम आना स्टार्ट हुआ था ये लोब के आसपास, यहाँ पे बहुत अच्छे वॉल्यूम आए एंड जब ये ऊपर गया यहाँ पे फिर थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग हुई एंड फिर से यहाँ पर ये ऊपर जाके इसको ब्रेकआउट दिया है। इसका टारगेट एंड स्टॉप लॉस की तरफ ध्यान देते हैं। तो हेड एंड शोल्डर का टारगेट क्या होता है? मोस्टली हेड एंड शोल्डर का फर्स्ट टारगेट होता है उसकी जो शोल्डर है उसकी हाइट। तो ये उसकी हाइट है, मैंने यहाँ से निकाल के इधर लगा देता हूँ, थोड़ा अनजूम करता हूँ। सो सो अगर हम देखें शोल्डर के हिसाब से फर्स्ट टारगेट आ रहा है अराउंड 495 या 900 के आसपास, राइट। बहुत बड़ा टारगेट है, अराउंड 47 और 50% का टारगेट है। इसका सेकेंड टारगेट, सेकेंड टारगेट होता है हेड की हाइट। तो यहाँ से लेके यहाँ तक इसकी हेड की हाइट है एंड इसको अगर मैं लगा दूँ यहाँ पे तो सेकेंड टारगेट आ रहा है अराउंड 1130 के आसपास। सो ऑलमोस्ट स्टॉक यहाँ से डबल होता हुआ दिख रहा है Long term पर्सपेक्टिव से, ठीक है। तो Long term के हिसाब से हम अपना फर्स्ट टारगेट यहाँ रख सकते हैं अराउंड 900 के आसपास and second target will be around वन वन फाइव जीरो और वन वन सिक्स। ओके, नाउ इसमें स्टॉप लॉस क्या कर सकते हैं? अब ये स्टॉक ने ऑलरेडी ब्रेकआउट दे दिया है एंड रिटेस्ट भी कर लिया। यहाँ पे ब्रेकआउट दिया, ऊपर गया थोड़ा सा एंड रिटेस्ट कर लिया उसने अपने इस लेवल को, फिर यहाँ से ऊपर देके ब्रेकआउट देके ये स्टॉक ऊपर की तरफ जा रहा है। ओके, सो हम फर्स्ट अपना जो स्टॉप लॉस रख सकते हैं, नॉर्मली देखा जाए जो लोग ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहते तो 590 के हिसाब से अपना टारगेट सेट कर सकते हैं कि ये वाला स्विंग वो फिर से ब्रेक नहीं करेगा मोस्टली, बट अगर ब्रेक करता है तो हमको अपना स्टॉप लॉस अराउंड ये वाला जो स्विंग का हाई था इसके आसपास रखना चाहिए। जो थोड़ा और रिस्क ले सकते हैं उन्होंने यहाँ पे अपना स्टॉप लॉस रखना चाहिए। ये हो गया अपना एनालिसिस Longterm के हिसाब से, एंड शॉर्ट टर्म के हिसाब से हम इसको डेली टाइम फ्रेम पे स्विच कर देते हैं। सो एक्चुअली ये वीडियो मैं कल ही बनाने वाला था जब इसने ये ब्रेकआउट नहीं दिया था, ये स्टॉक ये वाली कैंडल तक ही था, तो मैं यहाँ पे अपना एनालिसिस कर रहा था। सो, जब ये इसका ब्रेकआउट देगा दैट मीन्स हम अपने अब अपनी एंट्री बना सकते हैं। बट ठीक है, यहाँ पे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर हम देखें तो ये जो कैंडल ने ब्रेकआउट दिया है इसका बहुत अच्छा वॉल्यूम आया है यहाँ पे। अगर हम पीछे के वॉल्यूम से कंपेयर करें तो उससे काफ़ी अच्छा वॉल्यूम आया है। यहाँ पे जब ब्रेकआउट दिया उसने, यहाँ से हमने trendline बनाई यहाँ तक एंड इसका ब्रेकआउट दे दिया है। अब हम क्या कर सकते हैं, या तो अपनी हाफ पोजीशन यहाँ कहीं आसपास बना सकते हैं, जब भी जहाँ इस, ये है अभी स्टॉक अराउंड सिक्स सिक्स सिक्सटी के आसपास हाफ पोजीशन, एंड ये स्टॉक अगर नीचे आया थोड़ा सा अराउंड इस लेवल के आसपास सिक्स फोर्टी फाइव के आसपास या सिक्स फिफ्टी के आसपास, तब अपना बाकी का कैपिटल इसमें डाल सकते हैं। बिकॉज मुझे यहाँ से ये स्टॉक थोड़ा नीचे ही आते हुए दिख रहा है, ज़्यादा नीचे नहीं आ रहा है अब ये स्टॉक, बिकॉज ये ऑलरेडी रिट्रेस कर चुका था एंड अब यहाँ से ये स्टॉक की मूवमेंट मुझे कुछ इस तरह की नज़र आ रही है। अब इसको हम स्टॉप लॉस कहाँ देख सकते हैं, तो स्टॉप लॉस शॉर्ट टर्म के हिसाब से हमको स्ट्रिक्टली यहाँ रखना है 592 या फिर 590 के आसपास। ये अपना जो इसने स्विंग बनाया था इधर से आके इसको ब्रेकआउट दिया है, तो 590 के पास अपना स्टॉप लॉस रहेगा। प्रॉफिट बुकिंग हम 10% पे अपना 30% जो अपना क्वांटिटी है उसको उस पर प्रॉफिट बुक कर लेते हैं, और उसके बाद मैं आपको अपडेट करते रहता हूँ टेलीग्राम में कि कब प्रॉफिट बुकिंग करनी है। अगर आपने टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज़ ज्वाइन कर लीजिए। एंड एक और स्टॉक है जिसने अभी काफ़ी सालों बाद ब्रेकआउट दिया है, बट मुझे लग रहा है टाइम बहुत ज़्यादा हो गया इस वीडियो का, तो वो स्टॉक के बारे में मैं अपने Telegram Channel में डाल दूंगा, आप लोग वहाँ से भी उसका एनालिसिस देख सकते हैं। तो चलिए गाइस, आज के वीडियो में इतना ही। Please subscribe to this channel. मैं आपके लिए वीकली ऐसे वीडियोस बनाता रहता हूँ स्विंग ट्रेडिंग के बेसिस पे, तो आपको मेरी अगर वीडियो अच्छी लगी तो please subscribe and like this channel. Bye bye.